लोग सभा इंतिखाबात के सिलसिले में पूंच जिला में तीन रोजा पोस्टल बैलट वोटिंग शुरू हुई जिला में जरूरी खिदमात से वाबस्ता कल 425 लोग पूंच में वोट डालने ही राजूरी अनन्त नाग लोग सभा सीट पर में 25 को होने वाली वोटिंग के सिलसिले में पूंच जिला में आज तीन रोजा पोस्टल बैलट वोटिंग शुरू हुई एक रोजा पोस्टल बैलट वोटिंग का अमल शुरू हो गया जिसके लिए जिला तरफियती डिप्टी कमिशनर पूंच के दफ्तर में पूलिंग सेंटर काइम किया गया है जहुंँ जरूरी खिदमात से वाबस्ता 425 मुलाजमीन वोट दींगे आज जैसे ही पोस्टल बैलट वोटिंग शुरू हुई वोटिंग मुलाजमीन वोट डालने के लिए पहंचना शुरू हो गए इस मौका पर पोस्टल बैलट वोटिंग के नौडल अफसर ने कहा कि ये पूंच जिला के पोस्टल बैलट वोटिंग के लिए बनाया गया पोलिंग बूत है जहां तीन दिन तक वोटिंग होगी अगर तमाम 425 वोटिंग पहले से वोट डालते ही तो वोटिंग का ये अमल रोक दिया जाएगा आज यहां अनतनाग रजोरी पारलेमेंटिक ऑंस्योंसी में 19, 20 और 21 तारिक को जो असेंसिल सर्फिस्स के वोटिंग के वोटिंग का पुझ डिस्टिक में हमने ये पोस्टल वोटिंग सेटर सेट अप किया है जहां तीन दिन तक वोटिंग चलेगी तीन दिन तक हमारा ये पोलिंग सेशन यहां पर चलता रहेगा अगर इनके इस पहले 425 लोग जिनने यहां अपलाई किया हुआ है अगर वो पॉल कर जाते हैं तो तब इसको हम वाइड अप करेंगी अधर्वाइस हमारा ये सेशन तीन दिन का चलना है जिसमें तीन दिन तक पॉलिंग होगी और 425 लोगों को यहां पोस्टल बैलट के थरू अपना वोट कास्ट करने का मौका मिलेगा पॉसर जीला पॉंच में कितने पॉलिंग हो रही है इसके इलावा हमारे 105 ऐसी पार्टीज हैं जो होम वोटिंग के लिए डिफरेंट लोकेशन पे गई हैं जिसमें 41 पार्टीज पॉंच हवेली कांस्टेंसी की हैं 29 सुरन कोट की है और 35 मेंडर कांस्टेंसी की हैं यह वो पॉलिंग पार्टीज हैं जो एबसेंटी वोटर्स होम वोटर्स के पास जाके ऐसे लोग जो जिनकी उमर 85 साल से जादा है या फिर जो फिजिकली हैं और पॉलिंग स्टेशन पे जाके वोटकास्ट नहीं कर सकते हैं उन सब लोगों को यह फैसलिटी एलेक्शन कमि करवाई जाएगी बोल्ड चेकिंग और मशीन की सहूलत भी दस्तियाब है तो शादी ब्या की जेवरात या गर की हूँ सोने और चांडी की खेडारी तशरीफ लाईए साजन जिलर शोरूम पर नजदी जेके बैंक पे काउंटर उंच मजीद जानकारी के लिए नमबर पर राप्ता भी काइन कर सकते हैं नमबर ही 9797390400 9797689111 झाल झाल